आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Students, hello students, हम यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा है, explain the shape of I three minus. तो यहाँ पर मुझे पूछ रहा है जो मेरा I three minus होता है इसका शेप क्या होता है, तो इसको डिस्कस कर लेते हैं। I three minus, तो यहाँ पर मेरा क्या होता है, जो आयोडीन होता है, आयोडीन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है, सेवन होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, तीन आयोडीन एटम है, तो एक आयोडीन क्या होता है, सेंट्रल एटम, सेंट्रल एटम, और दो जो आई, आई टू होगा वो मेरा क्या होगा, साइड एटम। तो यहाँ पर जो मेरा साइड एटम होता है या फिर लिगैंड होता है, तो यहाँ पर जो मेरा आयोडीन है, आयोडीन क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है। तो यहाँ पर मेरा क्या है, दो आयोडीन है, तो यहाँ पर क्या होगा, प्लस टू इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर जो मेरा माइनस चार्ज, इसका मतलब क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, रिसीव हो रहा है, तो प्लस वन। तो ये मेरा कितना आ गया, टेन इलेक्ट्रॉन। तो हम जानते हैं जो मेरा एक ऑर्बिटल होता है, एक ऑर्बिटल में कितना इलेक्ट्रॉन होता है, दो इलेक्ट्रॉन होता है। तो यहाँ पर मैं अगर टेन को टू से डिवाइड करूंगा तो मेरा क्या आएगा, five hybrid orbital, five hybrid orbital. अगर मेरा यहाँ पर फाइव हाइब्रिड ऑर्बिटल होगा तो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, इसका हाइब्रिडाइजेशन होगा एस पी थ्री डी। तो यहाँ पर मेरा क्या है, फाइव हाइब्रिड ऑर्बिटल है, लेकिन यहाँ पर मेरा बॉन्ड पेयर कितना है, ओनली टू बॉन्ड पेयर है। तो यहाँ पर क्या होता है, two bond pair plus three lone pair. तो यहाँ पर जो मेरा एस पी थ्री डी होता है, इसका ज्योमेट्री क्या होता है, इसका ज्योमेट्री होता है ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, और इसको शॉर्ट में बोलते हैं टीबीपी। तो ये मेरा क्या होता है, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। तो इसका अगर स्ट्रक्चर मैं ड्रॉ करूंगा तो मेरा क्या आएगा, आई, यहाँ पर आई, पहले एक्सियल बॉन्ड को फिल करते हैं, उसके बाद यहाँ पर तीन क्या होता है, लोन पेयर, और होल में एक माइनस चार्ज। तो ये जो मेरा स्ट्रक्चर बना, ये मेरा क्या होता है, इसका ये होता है ज्योमेट्री, और यहाँ पर ये जो बना मेरा, ये मेरा क्या होता है, इसका शेप, इसका शेप क्या हो जाता है, लीनियर। लीनियर क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पर जो मेरा lone pair plus lone pair का रिपल्सन, उसके साथ lone pair plus bond pair का रिपल्सन के वजह से इसका शेप क्या हो जाता है, लीनियर। तो यहाँ पर मेरा आंसर क्या होगा, explain the shape of I three minus, तो इसका आंसर होगा लीनियर, क्योंकि जो मेरा I three minus होता है इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, सॉरी शेप क्या होता है, लीनियर। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।